Hello God's twin, God's twin family में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। भक्ति स्वरूपा श्री राधा रानी और मुक्तिदाता प्यारे केशव जी की कृपा आप सभी पर अनवरत बरसती रहे। आप सभी को भक्ति, शक्ति और मुक्ति की प्राप्ति हो। डियर ट्विंस ऑफ गॉड, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एन्जेलिक नंबर 5 से बनने वाले कॉम्बिनेशन की। तो इस सीक्वेंस में फर्स्ट कॉम्बिनेशन है 5 एंड 0। 5 एंड 0 का कॉम्बिनेशन अगर आपको बार-बार दिख रहा है तो आपको बताया जा रहा है कि आपकी विजडम में कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग चेंज आने वाला है जो आपकी सोल को और आपकी लाइफ को हैप्पीनेस की ओर एक स्टेप अहेड ले जाएगा। मीन्स कोई पॉजिटिव स्ट्रॉन्ग चेंज आने वाला है तथा इस चेंज को और पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए ग्रीन वेजिटेबल खाएं, ग्रीनरी से भरे प्लेस पे टाइम स्पेंड करें तो इस कॉम्बिनेशन की कंप्लीट एनर्जी आप रिसीव कर सकेंगे। अगला कॉम्बिनेशन है 5 एंड 1 का। 5 एंड 1 कॉम्बिनेशन देखने का मीनिंग ये है कि आपने अपनी इनर वॉइस को फॉलो करने के लिए अपने बिखरे हुए थॉट्स को अपने माइंड से डिलीट करके विजडम में जो पीस लाने की कोशिश की है उसमें आप एक स्टेप और आगे बढ़ रहे हैं। आपकी बुद्धि आपकी आत्मा की ओर एक कदम और बढ़ रही है और जब बुद्धि यानी विचार यानी मन आत्मा की ओर बढ़ते हैं तो आत्मा ईश्वर की ओर बढ़ जाती है। इट मीन्स आप गॉड से कनेक्शन बनाने में एक लेवल अप हो रहे हैं, आपका गॉड से कनेक्शन स्ट्रांग हो रहा है। अगला कॉम्बिनेशन है 5 एंड 2 का। 5 एंड 2 का कॉम्बिनेशन बहुत ही खूबसूरत कॉम्बिनेशन है। ये कहता है कि आपकी मन बुद्धि में बहुत खूबसूरत तालमेल बनता जा रहा है और ये तालमेल आपकी जीवन पिच पर आपसे बहुत शानदार बैटिंग कराने वाला है। ये कॉम्बिनेशन कहता है कि आपका मन इधर-उधर भटकना बंद करके बुद्धिपूर्ण निर्णय लेने लगेगा। हर घटना, हर कार्य को आप एक अलग ही बौद्धिक स्तर से सोचने वाले हैं और उस बौद्धिक स्तर पे जिस पे दूसरे नहीं सोच सकते। अतः इस कॉम्बिनेशन की एनर्जी को फुली रिसीव करने की कोशिश लगातार करते रहें। अगला कॉम्बिनेशन है 5 एंड 3 का। 5 एंड 3 का कॉम्बिनेशन कहता है कि आपकी नॉलेज इंक्रीज हो रही है, आपको न्यू न्यू स्पिरिचुअल थॉट्स आ रहे हैं जिससे आपको कुछ न्यू स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस भी हो सकते हैं। आपको मटेरियल वर्ल्ड में भी गॉड ही गॉड नज़र आ रहे हैं, गॉड को ही थैंक्स बोल रहे हैं। ओवरऑल ये कॉम्बिनेशन फुली पॉजिटिव कॉम्बिनेशन है। अगला कॉम्बिनेशन 5 एंड 4 का। 5 एंड 4 का कॉम्बिनेशन अगर आपको बार-बार दिख रहा है तो आपसे कहा जा रहा है कि आप श्रेष्ठ बुद्धिजीवी लोगों के साथ टाइम स्पेंड करने वाले हैं। यदि आप ऐसा नहीं कर रहे तो आपको ऐसा करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपके थॉट्स में कोई कंफ्यूजन की सिचुएशन नहीं बनेगी। आपसे कहा जा रहा है कि आप ऐसी चीज़ें ही पढ़ें, सुनें, देखें जो आपको मोटिवेट करती हों। ये आपके थॉट्स को कंफ्यूजन से बचाकर स्टेबल करेंगी, जो कि आपकी मेंटल हेल्थ के लिए हेल्पफुल साबित होंगी। अगला कॉम्बिनेशन है फाइव एंड सिक्स का। फाइव एंड सिक्स ये कॉम्बिनेशन कहता है कि आपकी कोई वो इच्छा पूरी होने वाली है जो लगभग आपके एडोलसेंस की एज से ही आपके मन में थी, वो अब पूरी होने वाली है। इसलिए फाइव एंड सिक्स का कॉम्बिनेशन आपको मैसेज दे रहा है कि आप अपने बचपन से, अपनी किशोरावस्था से जो क्रिएटिव एक्टिविटी करते आए थे उसी काम को करना शुरू कर दें, क्योंकि आपके मटेरियल वर्ल्ड की कोई ऐसी विश पूरी होगी जो सालों से आपके मन में थी। इसलिए आप सेल्फ एनालिसिस करके अपनी थिंकिंग, अपनी एक्टिविटी उसी इच्छा को पूरा करने में लगाएं जो आपके मन में सालों से थी, वही इच्छा आपकी पूरी होने वाली है। Next combination is five and seven. Five and seven बहुत खूबसूरत कॉम्बिनेशन है। फाइव एंड सेवन ये कहता है कि आपका लॉजिकल माइंड अब अपने लॉजिक से ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी को इम्पोर्टेंस दे रहा है। मीन्स वो स्पिरिचुअलिटी का साथ दे रहा है, उसके साथ तालमेल बैठा के चल रहा है। और जब लॉजिकल माइंड स्पिरिचुअलिटी को सपोर्ट करने लगता है तो लाइफ बिल्कुल सही ट्रैक पर आ जाती है। इसलिए खुश हो जाइए, आपकी लाइफ सही ट्रैक पर आ रही है। Now next combination is five and eight. Five and eight ये कॉम्बिनेशन आपसे कहता है कि आप दूसरों को नोटिस ज़्यादा कर रहे हैं, आप दूसरों को जज ज़्यादा कर रहे हैं और ऐसा करने की आपको नीड नहीं है। आप अपने को नोटिस करें, अपने को जज करें। ऐसा करने से आप अपनी लाइफ में अबंडेंट लाने के लिए एक स्टेप आगे बढ़ जाएंगे। यदि आप सेल्फ एनालिसिस कर रहे हैं तो खुश हो जाइए, आप अपनी लाइफ में अबंडेंस लाने के लिए कोई पॉजिटिव चेंज करने वाले हैं। Now last combination is five and nine combination. Five and nine combination कहता है कि आप जो कार्य कर रहे हैं या जो भी प्लानिंग कर रहे हैं वो अब कंप्लीशन की ओर है। It means वो प्लान, वो टास्क अब कंप्लीट होने वाला है। अतः ये एक पॉजिटिव कॉम्बिनेशन है जो कहता है कि आपकी लाइफ में कुछ पुराना कंप्लीट होने वाला है और न्यू चेंजेस आने वाले हैं। एट लास्ट अगर आपको रिपीटेड फॉर्म में फाइव दिख रहा है तो इसका मेन मैसेज यही है कि आपकी लाइफ में कोई पॉजिटिव चेंज आने वाला है। Repeated form means five, double five, triple five, double five, double five. अगर इस फॉर्म में आपको ये फाइव डिजिट दिख रहा है तो आपकी लाइफ में कोई पॉजिटिव चेंज आने वाला है। आप जो भी पॉजिटिव वर्क कर रहे हैं उसमें एक स्टेप आगे बढ़ने वाले हैं। ओवरऑल फाइव किसी भी डिजिट के साथ आता है, आपके ब्रेन, आपके थॉट, आपकी एडोलसेंस को रिप्रेजेंट करता है और ये जिस नंबर के साथ आता है उसी नंबर की एनर्जी में पॉजिटिव चेंजेस को डिनोट करता है। इसलिए अब मैं आशा करती हूँ कि आपको फाइव के कॉम्बिनेशन से बनने वाले एंजेलिक नंबर की सिंक्रोनिसिटी को ठीक से इंटरप्रेट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप आसानी से इस कॉम्बिनेशन की सिंक्रोनिसिटी को इंटरप्रेट कर पाएंगे। इसी के साथ वीडियो पर समय देने के लिए आपका अनंत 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 शुक्रिया। जय श्री कृष्ण।